नमस्कार साथियों, हंस वाहिनी के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। कैसे हो साथियों? चलते हैं भारत-भ्रमण की ओर और, और आज एक और महत्वपूर्ण राज्य के बारे में अपन डिस्कस करेंगे और वहाँ का सुनहरा भ्रमण करेंगे। मित्रों तैयार हो गए होंगे आप सब लोग। चलते हैं अपने सफ़र की ओर और, आज का अपना सफ़र है भारत-भ्रमण में अपना राज्य आज का कर्नाटक। आज का अपना राज्य कौन सा है? कर्नाटक है साथियों। और भारत-भ्रमण में अपना बिंदु कर्नाटक। अब अपन शुरू करते हैं सीमावर्ती क्षेत्र। सबसे पहले हम यही बात करेंगे कि कर्नाटक के सीमावर्ती क्षेत्र है वो कौन-कौन से हैं। तो मित्रों जब कर्नाटक के सीमावर्ती क्षेत्रों की बात की जाएगी तो सबसे पहले पश्चिम में, अगर हम पश्चिम की बात करें तो पश्चिम में इसके अरब सागर है। क्या है भाई? अरब सागर। किसके? कर्नाटक के पश्चिम में अरब सागर है। उत्तर पश्चिम की बात करें तो गोवा हो जाएगा। उत्तर पश्चिम की बात करें तो क्या हो जाएगा? गोवा। ठीक है। और जब अपन बात कर लेते हैं उत्तर की मित्रों, तो कल हमने बात की थी किसकी? महाराष्ट्र है ना, ध्यान रख लेना। उत्तर में क्या है? महाराष्ट्र है। उत्तर में क्या है? महाराष्ट्र। और जब अपन बात करेंगे किसकी? पूर्व की, तो पूर्व में है आंध्र प्रदेश। क्या है? आंध्रा, यानी पूर्व में है आंध्र प्रदेश, तो ये भी महत्वपूर्ण है। जब अपन बात करते हैं यानी कि दक्षिण पूर्व की, तो दक्षिण पूर्व में है तमिलनाडु। दक्षिण पूर्व में क्या है? तमिलनाडु। दक्षिण पूर्व में क्या है? तमिलनाडु है, तो ये महत्वपूर्ण है। और सीधा दक्षिण में अगर बात करें दक्षिण में तो क्या हो जाएगा? दक्षिण में हम सब जानते हैं क्या है? केरल। क्या है? केरल। तो एक तरीके से इसकी हमने पूरी की पूरी है ना चारों तरफ की स्थिति हमने है ना अर्जित कर ली कि जैसे कि हमने ये बात की कि पश्चिम में तो अरब सागर है, तो ये अरब सागर हो गया। फिर हमने बात की कि उत्तर पश्चिम में गोवा है, उत्तर थोड़ा उत्तर थोड़ा पश्चिम, तो मतलब यहाँ पर क्या है? गोवा स्थित है। फिर हमने बात की कि इसके उत्तर में महाराष्ट्र है, तो ये क्षेत्र किसका हो गया? महाराष्ट्र का। फिर हमने बात की पूर्व में, तो पूर्व का ये क्षेत्र हो गया, तो यहाँ क्या है? आंध्र प्रदेश है ना। फिर हमने बात की दक्षिण पूर्व में, तो थोड़ा दक्षिण भी थोड़ा पूर्व में, तो यहाँ पर क्या है? तमिलनाडु है। ठीक है। और फिर हमने बात की कि दक्षिण में, यानी दक्षिण में पूरा क्या है? केरल है। ठीक है। तो ये इस प्रकार कोई चीज़ याद कर सकते हो आप लोग। अब अपन अगला अपना अगला महत्वपूर्ण बिंदु है राजधानी, यानी हम राज्य की राजधानी के बारे में चर्चा करेंगे। तो मित्रों सब लोग जानते होंगे कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है, आप ये बात अच्छी तरह से जानते हो। और ये देखो तीन में उत्तर यही आने वाला है, बेंगलुरु ही राजधानी है। और बेंगलुरु ही क्या है भाई?
बेंगलुरु ही यहाँ का सबसे बड़ा क्या है, शहर है। सबसे बड़ा शहर भी बेंगलुरु और बेंगलुरु ही राजधानी है किसकी, कर्नाटक की। अब अगर अपन बात करें मुख्यमंत्री के, वर्तमान में प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री वहाँ पर कौन है, तो वो आप लोगों को याद कर लेना है बी एस येदियुरप्पा, ठीक है। देखो लिखो बी एस येदियुरप्पा, येदियुरप्पा, ठीक है। ये वहाँ के क्या है, वर्तमान में सीएम है और ये बीजेपी से है भाई। किस पार्टी से है, बीजेपी से है, ठीक है। और अन्य जेडीएस व कांग्रेस भी है, पीछे जेडीएस व कांग्रेस ने सरकार बनाई थी, एच डी कुमार स्वामी सीएम थे, लेकिन उनकी सरकार गिर गई, तो वहां पर क्या बन गया था, वहां पर पुनः किसकी सरकार बन गई, बीजेपी की। ऐसे दो राज्यों में हुई है, उधर आप मध्य प्रदेश में भी जानते होंगे कांग्रेस की सरकार गिरी और बीजेपी की बन गई। इसी प्रकार अब राज्यपाल की बात करते हैं, यानी हम किसके राज्यपाल की बात कर रहे हैं, कर्नाटक की मित्रों, तो आप लोग अच्छी तरह से जानते हो वजू भाई वाला। वजू भाई वाला आपने कल बहुत अच्छा जो प्रश्न था उसका उत्तर दिया मित्रों, सराहनीय था, है ना। सभी के राज्यपालों के भी बारे में लिखा आपने और उसके बारे में विस्तार से आपने महाराष्ट्र के बारे में लिखा, ठीक है। लगातार लिखते रहना इस, है ना, जो आपका जो जुनून है, जोश है, इसको तब तक कायम रखना जब तक आपको प्राथमिक सफलता न मिल जाए। बाद में भले ही आप अपने इच्छा अनुसार बड़ी सफलता चाहोगे तो कर लेना। अब अपन बात करेंगे मित्रों गठन की, और गठन किसके गठन की, कर्नाटक के गठन की। तो ये याद रख लेना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में कर्नाटक का क्या हुआ, गठन हुआ। और एक चीज़ ये भी ध्यान रख लेना मित्रों, यहाँ जो गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मैसूर नाम से हुआ था, मैसूर राज्य के नाम से। और इसका जो नाम परिवर्तन है वो हुआ था कब, उन्नीस सौ तिहत्तर को, उन्नीस सौ तिहत्तर को नाम बदल दिया गया था, ठीक है, नाम परिवर्तित। और नाम परिवर्तित फिर क्या हुआ, कर्नाटक हुआ। तो ये बात याद रखना, पहले क्या था, मैसूर राज्य था, नाम परिवर्तित, ठीक है, ये आपको याद रह जाएगा। अब अपन बात करेंगे मित्रों यहाँ की राजभाषा की। तो आप लोगों को बताया है मैंने राजभाषा के अध्याय में आप लोगों को विस्तार से चर्चा की थी हिंदी में। तो यह है कन्नड़, राजभाषा यहाँ की कौन सी है, कन्नड़ है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं इसकी जनसंख्या की, किसकी जनसंख्या की। तो जनसंख्या में मित्रों हमें इस क्षेत्र की जनसंख्या की बात आती है तो छः करोड़ दस लाख पचानवे हजार दो सौ सत्तानवे, छः करोड़ हमें याद करना है तो छः तो करोड़ हो गया, दस लाख हो गया, पचानवे हजार हो गया और दो सौ सत्तानवे, यानी कि छः करोड़ दस लाख पचानवे हजार दो सौ सत्तानवे यहाँ की क्या है, जनसंख्या है। क्षेत्रफल की बात अपन लोग करेंगे तो ये हमें यानी कि क्षेत्रफल भी यहाँ का ठीक ठाक है, तो वो है उन्नीस हजार सात सौ इक्यानवे, उन्नीस हजार सात सौ इक्यानवे, तो वो आप लोग लिख सकते हो उन्नीस हजार सात सौ इक्यानवे यहाँ का क्या है, क्षेत्रफल है। उन्नीस लाख। अरे थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा इसको ध्यान से दोबारा पुनः देख ले। उन्नीस, ये अपना एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे होगा, ये थोड़ा ध्यान देना। एक लाख इक्यानवे, एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे, एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे, ठीक है। इसको थोड़ा सा इसे याद कर लेना। ये इसका क्या है, क्षेत्रफल है और के एम स्क्वायर है, ठीक है। एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे वर्ग किमी है और जनसंख्या छः करोड़ दस लाख पचानवे हज़ार दो सौ सत्तानवे। जिले की बात करेंगे, कर्नाटक में कुल तीस जिले हैं। कितने जिले हैं? तीस जिले हैं। और उसके बाद अपन बात करते हैं उच्च न्यायालय की, तो कर्नाटक में उच्च न्यायालय कहाँ पर है? बेंगलुरु में है। ये भी कहाँ है? बेंगलुरु में है, बेंगलुरु। और जब अपन बात करेंगे किसकी, मुख्य न्यायाधीश की, तो कर्नाटक जो न्यायालय है, कर्नाटक जो हाईकोर्ट है, उसकी जो मुख्य राजधानी, मुख्य अब न्यायाधीश है वो कौन है? तो वो ध्यान रख लेना, मैं आपको बताता हूँ, अब्बे श्रीनिवास ओका, अब्बे श्रीनिवास ओका, अब्बे श्रीनिवास ओका, ठीक है। ये क्या है? कर्नाटक के मुख्य न्यायाधीश है कर्नाटक उच्च न्यायालय के, ठीक है। अब अपन बात करते हैं मित्रों, इससे भी अगले बिंदुओं पर हम चर्चा करते हैं जो कि अपने लिए बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ तक हमने चर्चा कर ली है। अब देखो मुख्य सीटों पर हम पहुँच जाते हैं, प्रमुख सीटें। तो जब अपन बात करेंगे मित्रों लोकसभा की, ठीक है, तो लोकसभा की यहाँ पर जित, जितनी सीटें हैं वो कितनी है? अट्ठारह। कितनी है? सॉरी अट्ठाईस, सॉरी अट्ठाईस, ठीक है। तो लोकसभा की सीटें कितनी है? अट्ठाईस। राज्यसभा की बारह, विधानसभा की दो सौ पच्चीस। और अगर आपसे अब एक चीज़ और लिखना होगा यहाँ, वो भी ध्यान रख लेना, मैंने अलग इसलिए नहीं लिखा था कि आपको याद रहे। विधान परिषद, यहाँ पर विधान परिषद ही है, मतलब ये जो है ना यहाँ का विधानमंडल है, द्विसदनीय विधानमंडल है, तो ये भी आप लोगों को द्विसदनीय विधानमंडल है, तो वो आप लोगों को याद रख लेना है। तो विधान परिषद की बात मैंने आप लोगों को बता दी है। और यहाँ विधान परिषद की सीटें हमें देखनी है कि कितनी सीटें आवंटित है, तो पिचहत्तर सीटें हैं ना। विधान परिषद आप जानते हो कि उच्च न्यायालय मतलब उच्च सदन होता है राज्य में अगर बात करें, और उधर उच्च सदन कौन सा होता है? राज्यसभा। ये निम्न सदन होता है, ये उच्च सदन होता है ना। ये यहाँ पर निम्न सदन होता है, ये क्या होता है? उच्च सदन होता है, ठीक है। और हालांकि सबसे अधिक अगर रोल माने तो ये इनका लोकसभा का इधर होता है, इधर विधानसभा का होता है। हालांकि ये भी बीच में पूरी पूरी भागीदारी निभाते हैं, तो ये भी आप ध्यान रख लेना। अब अपन बात करते हैं मित्रों इस राज्य के कुछ इसके प्रतीक चिन्हों के बारे में। तो राजकीय राजकीय अगर पशु की बात करें, यानी इस राज्य का राजकीय पशु कौन सा है, तो आपका उत्तर हो जाएगा हाथी। क्या हो जाएगा भाई? हाथी, ठीक है।
और जब अपन बात करें इसके पक्षी की, यानी इस राज्य का राज्य पक्षी कौन सा है, तो वो भी महत्वपूर्ण है, वो हो जाएगा भारतीय रोलर। भारतीय रोलर नीलकंठ नाम से भी कई जगह चर्चित है, नीलकंठ, ठीक है, तो ये भी थोड़ा ध्यान रख लेना। वृक्ष की बात करें तो बहुत सरल सा है, चंदन वृक्ष है। यहाँ कौन सा है? चंदन वृक्ष है, ये इसका राजकीय वृक्ष है। और पुष्प की अगर अपन बात करें तो वो भी अपना महत्वपूर्ण क्या है, यानी कि एक तरीके से बिंदु है पुष्प। तो पुष्प कौन सा है वो आप लोगों को देखना होगा। अगर पुष्प की हम बात करें मित्रों तो वो कमल का फूल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कमल का फूल। क्या हो जाएगा? कमल का फूल, ठीक है। और कमल का फूल कई राज्यों के हैं तो आप लोग जानते होंगे, तो एक बार पुनः इसको देख सकते हो। पशु, हाथी, हना, पक्षी, पक्षी भारतीय रोलर, और इसे ही नीलकंठ की बात हमने की, वृक्ष चंदन और पुष्प क्या है? कमल है। तो ये इसकी महत्वपूर्ण बात थी। अब अग, अब अपन बात करते हैं किसके मित्रों, इस क्षेत्र के नदियों की, यानी इस राज्य के में नदियां कौन कौन सी बहती हैं। तो नदियों वाला तो महत्वपूर्ण बिंदु है ही, आप लोगों को याद होगा। यहाँ काफ़ी सारी नदियां हैं, जैसे कावेरी नदी है, कावेरी है ना, आप लोग लिख सकते हो तुंगभद्रा, ये लो तुंगभद्रा है ना, ये नदी यहाँ पर है। और एक है कृष्णा, क्या हो जाएगा? कृष्णा, कृष्णा नदी भी इस क्षेत्र की प्रमुख नदी है। एक अगर अपन बात करें कृष्णा से आगे मालप्रभा, क्या हो जाएगा? मालप्रभा। और यहीं पर शरावती नदी भी है, आप लोग जानते होंगे शरावती नदी पर ही है ना सबसे भारत का सबसे ऊंचा क्या बना हुआ है, सबसे ऊंचा सबसे बड़ा क्या बना हुआ है भाई, जलप्रपात बना हुआ है, अभी अपन चर्चा करने वाले हैं, तो यह भी महत्वपूर्ण है। अब अगर अपन इससे भी बढ़कर के अगर और नदियों की बात कर लें तो यहाँ पर पेन्नार नदी भी है, पेन्नार नदी भी है, एक भीमा नदी का भी उल्लेख मिलता है। तो ये इस क्षेत्र की प्रमुख नदियां हैं। राष्ट्रीय पार्क की बात करें, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है मित्रों। यहाँ परीक्षा में राष्ट्रीय पार्क से संबंधित प्रश्न आता है। तो एक तो हो जाएगा बांदीपुरा, बांदीपुरा राष्ट्रीय पार्क है ना, नेशनल पार्क की बात कर रहा हूँ मैं, तो बांदीपुरा नेशनल पार्क हो जाएगा। एक हो जाएगा ध्यान रखना नागर हॉल, नागर हॉल नेशनल पार्क हो जाएगा। अगर एक और नेशनल पार्क की अपन बात करें नागर हॉल के बाद में अंसी नेशनल पार्क का उल्लेख मिलता है, अंसी नेशनल पार्क का। और एक और बात करें अपन लोग तो मैं बताता हूँ, ये तो और ही महत्वपूर्ण है, बानेर घाट, ध्यान देना भाई, बानेर घट्टा, बानेर घट्टा नेशनल पार्क है। और एक है कुद्रेमुख, कुद्रेमुख चोटी भी है, आप लोग जानते होंगे, तो कुद्रेमुख नेशनल पार्क भी है, कुद्रेमुख झील भी है, ठीक है। तो ये थे नेशनल पार्क किससे जुड़े हुए, कर्नाटक से, तो बांदीपुरा, नागर हॉल, नागर हॉल और अंशी और बानेर घट्टा और कुदरे मुख यहाँ के प्रमुख क्या है, नेशनल पार्क है साथियों। अब आई अपनी बारी दर्शनीय स्थलों की, और दर्शनीय स्थलों में हम काफ़ी सारे दर्शनीय स्थल यहाँ के देखने वाले हैं और कुछ दर्शनीय स्थलों के अपन और भी बात करेंगे। तो काफ़ी दर्शनीय स्थल है, ज़्यादा आप ये सोच करके ये मत घबराना कि इतने ज़्यादा कैसे याद होंगे मित्रों। केवल आप लोगों को एक बार पढ़ना है और परीक्षा में जैसे ही प्रश्न आएगा आपके तुरंत दिमाग में आएगा कि ये क्षेत्र कहाँ था, ये क्षेत्र उस राज्य में था, तो आपके कोई दिक्कत किसी भी प्रकार की आने वाली है नहीं, ठीक है। क्योंकि हमें तो केवल क्या करना है, एक बार इसको पढ़ना है, एक बार पढ़ने से ये क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा, ठीक है। अब अपन बात करते हैं अपने दर्शनीय स्थलों की। सबसे पहले हमने बात की श्रृंगेरी शारदा पीठ की, उसके बाद है ना श्रृंगेरी शारदा पीठ माता जी का मंदिर है। मुल्लायनगिरी ये भी मतलब एक प्रकार की एक पर, एक चोटी है, देखने लायक है, दर्शनीय स्थल है, है ना। एक है दुबारे एलिफेंट केप अभ्यारण्य, ये अभ्यारण्य बहुत मतलब मशहूर है और यहाँ पर क्या है, हाथी ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद हमें बात करनी है किसकी, अब्बी फॉल्स की, यानी कि एक जलप्रपात है, बहुत ही सुंदर है, ये भी देखने लायक है। इनाम दत्तात्रेय पीठ, यानी दत्तात्रेय भगवान की यहाँ पर पीठ है, आपको याद होगा दत्तात्रेय नाम सुना होगा, है ना। एक अपने राजनेता है, वो कहते हैं कि हम दत्तात्रेय गोत्र के हैं, तो वो भी आप लोग याद करना। दत्तात्रेय ब्राह्मणों की क्या होती हैं, गोत्र होती हैं। बाबा बुदन की पहाड़ियाँ आप जानते होंगे, चाय के बागान वगैरह की आपने सुनी होगी, चाय की खेती शुरू हुई, कॉफ़ी की खेती शुरू हुई ना, तो वो भी ध्यान रख लेना, बाबा बुदन की पहाड़ियाँ। मैसूर महल है ना, मैसूर जानते हो कर्नाटक में यह है ना, टीपू सुल्तान के बारे में चर्चा, हैदर अली उनका मकबरा भी बना हुआ है, बात करेंगे। और गोकर्णनाथेश्वर मंदिर भी कहाँ पर है मित्रों, कर्नाटक में है। मुरु, ये थोड़ा ध्यान देना, मुरुदेश मुरुदेश्वरा किला, मुरुदेश्वरा किला ये भी कहाँ पर है, कर्नाटक में है। श्री कृष्णा मंदिर जो को जो कि बहुत महत्वपूर्ण मंदिर है ये भी। अगर अपन बात करें किस मंदिर की, अगली चिड़ियाघर की, तो ये ध्यान रख लेना मैसूर चिड़ियाघर है, ये भी कहाँ पर है, मैसूर में ही है। लाल बाग प्रसिद्ध है। विजय विट्ठल मंदिर भी यहाँ का प्रसिद्ध मंदिरों में से एक मंदिर है। महानबी डिब्बा है ना, आप विजयनगर साम्राज्यों की चर्चा करोगे तब आप इस शब्द के बारे में जरूर जानोगे। तो महानबी डिब्बा का क्या है, स्मारक यहाँ पर बना हुआ है। गोल गुंबज बहुत प्रसिद्ध है यहाँ का, गोल गुंबज है ना, बहुत प्रसिद्ध है, तो ध्यान देना है ना। एक तो इसको आप पूरी तरह से याद करना, एक ये महानबी डिब्बा है इसको पूरी तरह से याद करना, और इनमें ऊपर वाले में महत्वपूर्ण एक ये श्रृंगारी पीठ है, इसको ध्यान रख लेना, और एक बाबा बुदन की पहाड़ियाँ, ये अच्छा आता है। मैसूर महल तो मैसूर नाम से पता चल जाएगा आपको, ठीक है। और लाल बाग देख लेना। अब आगे अपन बात करें करंजी केर झील की, तो ये झील भी महत्वपूर्ण है। उलसूर झील भी है यहाँ, वो भी दर्शनीय लायक है, देखने योग्य स्थान है ना, तो ये थोड़े दोनों याद कर लेना, करेंसी केर झील, उलसूर झील। बादामी की गुफा वो भी कहाँ पर है, बादामी की गुफा आप लोग जानते होंगे कर्नाटक में ही है। जोग प्रपात है ना, मैंने आपको बताया है। और ये किस नदी पर है, शरावती नदी पर अभी हमने चर्चा की है।
लोटस महल यानी कमल महल है ना, वो भी कहाँ है, यहाँ पर है। विरूपाक्ष मंदिर बहुत महत्वपूर्ण है और एक कुद्रेमुख पीक है ना, कुद्रेमुख चोटी है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग जानते भी होंगे। टीपू व हैदर अली का मकबरा भी इस क्षेत्र में है और महाबलेश्वर मंदिर है मित्रों। और आप लोग जानते होंगे श्रवण बेलगोला बहुत महत्वपूर्ण है, मैंने अलग से इसलिए रखा है श्रवण बेलगोला। और आप लोग जानते होंगे यहाँ पर है ना चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने प्राण त्यागे थे, आपको याद होगा ना, जैन जैन गुरु था भद्रबाहु, उसके कहने पर उसने क्या कर दिया था, सलेखना संतारा विधि से अपने प्राण त्याग दिए थे। तो ये भी महत्वपूर्ण जो है आप लोगों के लिए। स्वर्ण बेलगोला कहाँ पर है, कर्नाटक में है। तो आज हमने कर्नाटक के बारे में विस्तार से चर्चा की है मित्रों, एक एक स्थल की भी हमने बात की है, एक एक जगह की हमने बात की है। इन इनमें आप महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण याद कर लेना, जैसे मैंने आपको बताया विरूपाक्ष मंदिर देखना, कुद्रेमुख झील है इसको आप देखना, टीपू हैदर ये तो याद हो जाएगा, जोग प्रपात महत्वपूर्ण है, बादामी की गुफा महत्वपूर्ण है, गोविंद ये गोल है ना गुबंद महत्वपूर्ण है, महानबी डिब्बा महत्वपूर्ण है, करंजी ये दोनों याद रह जाएगी, करंजी केर झील और उल्लूसुर झील दोनों कहाँ पर है, कर्नाटक में। लाल बाग याद कर लेना, एक आप याद करना, इनमें से मैसूर महल आपको याद हो जाएगा। और ये बाबा बुदन की पहाड़ियाँ और श्रृंगेरी शारदा पीठ यहाँ के प्रमुख पीठ स्थल है। विजयनगर साम्राज्य भी इधर ही फैला हुआ था, हम्पी के कुछ स्थल भी यहीं पर पाए जाते हैं, है ना। तो ये भी आप लोग थोड़े से याद कर सकते हो, आसपास की कुछ चीज़ें हैं वो भी। तो कहने का मतलब हम थोड़ा सा संक्षिप्त के अंदर बहुत कुछ चीज़ों को समा रहे हैं मित्रों, लगातार आप लोग देखते जाइए और निरंतर अगर आप लोग इसका अध्ययन करोगे तो मुझे लगता है कि आप जो है ना, जो चीज़ें आपने नहीं देखी है उनका दर्शन मैं आपको करवा दूंगा, उनका भ्रमण करवा दूंगा और याद भी करवा दूंगा साथियों, क्योंकि बार बार मैं इसको अगली कक्षा में भी दौरान करता रहूँगा। जैसे भी मौका मिला उसका हम रिवाइज करते रहेंगे और रिवाइज से ये फ़ायदा होता है कि वो चीज़ पीछे वाली याद होती रहती है। ठीक है, आप लोग भी एक बार इसे पूरा देखा करो, ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा देख लिया छोड़ दिया कमेंट कर दिया। इससे तो क्या होगा, आपको तो कोई ज़्यादा फ़ायदा होने वाला नहीं है, नहीं मुझे कोई फ़ायदा होने वाला है। मेरा उद्देश्य है आप तक मेरी बात पहुंचे और आपको याद हो, भारत देश और राज्य के बारे में आपका ज्ञान बढ़े और उसी ज्ञान से आप अपना जॉब भी प्राप्त करो, एक अच्छे भारत के नागरिक बनो मित्रों, है ना। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं मेरी आज की इस कक्षा को यहीं संपन्न करूंगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। इसी के साथ मुझे आप लोग दो इजाज़त।